देखिए अनअकैडमी लेके आया आइकॉनिक ऑफर इंडिया एक्सपीरियंस के लिए। अगर आप 14 से 16 दिसंबर के बीच 12 महीने का सब्सक्रिप्शन लेते हो तो 12 महीने का जो S S B plus subscription है वो आपको फ्री मिल जाएगा। स्पेशल ऑफर 24 मंथ का अगर लेते हो तो 4 मंथ का जो सब्सक्रिप्शन है वो आपको और दे दिया जाएगा। Commando 2.1 Batch स्टार्ट हो चुका है 15 दिसंबर से, एनडीए का डिटेल बैच कोर्स है। साथ ही में Agneepath Batch स्टार्ट हो चुका है एयरफोर्स वाई ग्रुप के लिए, जो कि 15 दिसंबर से। इसके अलावा conqueror NDA 1 complete batch course है जो कि 10 दिसंबर से स्टार्ट हो चुका है। बम्पर ऑफर मैंने आपको बता ही दिया है। अनअकैडमी इंट्रोड्यूस कर रही है आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन, जिसमें आप रेज अ हैंड का फीचर इस्तेमाल कर पाएंगे और आस्क का डाउट का फीचर आपको मिलेगा। बाकी प्लस के जो सारे बेनिफिट्स हैं आपको इस सब्सक्रिप्शन में आपको मिलेंगे। तो सिंपली जो आपका प्लान है वो आपको सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद अगर आप चाहो तो एक रेफरल कोड डाल सकते हो। ये कोड है NAVY10, ये रेफरल कोड डालिए तो आपको 10% का discount मिल जाएगा। प्रोसीड टू पे पे क्लिक करिए और अपना जो सब्सक्रिप्शन है वो ज्वाइन कर लीजिए। डिस्क्रिप्शन में आपको सभी सब्सक्रिप्शन की लिंक दे दूंगा और अनअकैडमी की भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगी। Hello everyone, this is Ankit, welcome back to my channel. Indian Navy के अंदर एक वैकेंसी आई सेलर की Sports Quota में, तो उसकी जो लास्ट डेट है वो है 25 दिसंबर। 25 दिसंबर से पहले पहले आपका जो फॉर्म है वहाँ तक पहुँच जाना चाहिए। सो, अगर आप एलिजिबल हो, इंटरेस्टेड हो तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। कैसे अप्लाई करना है, क्या है इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन, क्या चीज़ें लिखी हुई हैं, सारी चीज़ें मैं आपको इस वीडियो में शुरू से लेकर लास्ट तक बताऊंगा कि किस तरीके से सिलेक्शन होता है, क्या eligibility है, कहाँ पे कैसे आपको फॉर्म भरना है, कैसे आपको फॉर्म सेंड करना है। ठीक है, ऑनलाइन वैकेंसी नहीं है, ऑफलाइन वैकेंसी है, तो ऑफलाइन आपको फॉर्म कैसे भेजना है, ए टू जेड जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। तो चलिए शुरू करते हैं। So the Indian Navy enrolment as sailor sports quota entry एक 2022 बैच है ना, बाईस दो हज़ार बाईस का पहला बैच है। और सबसे पहले यहाँ पे हम देख लेते हैं इसके लिए eligibility क्या चाहिए, आप एलिजिबल हो कि नहीं हो। अगर आप एलिजिबल हो तो सिंपल है कि आप इस वैकेंसी के लिए अप्लाई कर सकते हो। सो, सबसे पहले स्पोर्ट्स डिसिप्लिन देखते हैं। तो अगर आप देखिए, Indian Navy इनवाइट करता है application from outstanding unmarried sportsman जिन्होंने पार्टिसिपेट किया हो इंटरनेशनल जूनियर और सीनियर नेशनल चैम्पियनशिप और सीनियर स्टेट चैम्पियनशिप या फिर ऑल इंडिया यूनिवर्सिटी चैम्पियनशिप, इन सारे गेम्स में athletics, aquatics, basketball, boxing, cricket, football, ये सारे यहाँ पे गेम्स दिए हुए हैं, शूटिंग एंड सर्फिंग तक। सो यहाँ तक ये जो गेम्स दिए हुए हैं, इन गेम्स में अगर आपने पार्टिसिपेट किया है, आ, आपके पास सर्टिफिकेट होगा इंटरनेशनल या फिर जूनियर या फिर सीनियर नेशनल चैम्पियनशिप का या फिर सीनियर स्टेट चैम्पियनशिप का या फिर ऑल इंडिया यूनिवर्सिटी चैम्पियनशिप का, तो आप इसके लिए एलिजिबल हो। अब आप एलिजिबल हो, then आगे कुछ और eligibility चाहिए, वो क्या क्या है देख लेते हैं। सबसे पहली जो पोस्ट है वो है आपकी direct entry PT officer, PO की पोस्ट है। और इसके लिए जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन चाहिए वो चाहिए आपका 10+2 पास होना चाहिए किसी भी स्ट्रीम से। इसके लिए स्पोर्ट्स, स्पोर्ट्स जो प्रोफिशिएंसी है वो क्या चाहिए, दो ऑप्शन यहाँ पे दिए हैं, टीम गेम्स भी है और इंडिविजुअल इवेंट्स भी है। तो टीम गेम्स में अगर आपने पार्टिसिपेट किया है आ, किसी भी international, national, state level at junior या सेकेंडरी लेवल पे, या फिर आपने रिप्रेजेंट किया है किसी भी यूनिवर्सिटी को in the inter university tournament, inter university tournament में किसी भी यूनिवर्सिटी को इस आपने रिप्रेजेंट किया है टीम गेम्स में, तो आप इसके लिए एलिजिबल हो। दूसरा है आपका इंडिविजुअल इवेंट्स में, तो अगर आपके पास मिनिमम सिक्स्थ पोजीशन है नेशनल सीनियर्स या फिर थर्ड पोजीशन आपका नेशनल जूनियर्स में, या फिर थर्ड पोजीशन है आपके पास इंटर यूनिवर्सिटी मीट्स में, तो भी आप इसके लिए एलिजिबल हो। इसके लिए जो एज रखी गई है वो सत्रह से बाईस साल रखी गई है। मतलब जो कैंडिडेट है उसका जो जन्म है वो एक फरवरी दो हज़ार से लेकर इकतीस जनवरी दो हज़ार पाँच के बीच में होना चाहिए। ये दोनों डेट भी इंक्लूड है। अगर आपकी ये डेट ऑफ बर्थ ये दोनों डेट में से कोई सी है तो भी आप इसके लिए एलिजिबल हो। नेक्स्ट जो है वो है आपका senior secondary recruit SSR. So SSR के लिए जो क्वालिफिकेशन चाहिए वो चाहिए टेन प्लस टू आपका क्वालिफाई होना चाहिए किसी भी स्ट्रीम से। स्पोर्ट्स जो प्रोफिशिएंसी है वो ये है कि आपने पार्टिसिपेट किया हो इंटरनेशनल, नेशनल या फिर स्टेट लेवल पे, या फिर आपने रिप्रेजेंट किया हो किसी भी यूनिवर्सिटी को इंटर यूनिवर्सिटी टूर्नामेंट में। अगर इंटर यूनिवर्सिटी टूर्नामेंट में किसी भी यूनिवर्सिटी को आपने रिप्रेजेंट किया है या फिर नेशनल, स्टेट या फिर इंटरनेशनल लेवल पे आपने पार्टिसिपेट किया है तो आप इसके लिए एलिजिबल अप्लाई कर सकते हो। सो एस एस आर के लिए जो एज क्राइटेरिया वो है सत्रह से इक्कीस साल, मतलब जो कैंडिडेट है उसका जो जन्म है एक फरवरी दो हज़ार एक से लेकर इकतीस जनवरी दो हज़ार पाँच के बीच में होनी चाहिए। ये दोनों डेट भी इंक्लूड है। नेक्स्ट जो पोस्ट है आपकी वो है मैट्रिक रिक्रूट की, एम आर की। तो इसके लिए जो क्वालिफिकेशन है वो है आपका टेंथ पास, टेंथ पास होना चाहिए। स्पोर्ट्स जो प्रोफिशिएंसी है वो ये है कि should have participated at international, national और स्टेट लेवल टूर्नामेंट। आपने स्टेट, नेशनल या फिर इंटरनेशनल लेवल टूर्नामेंट आपने पार्टिसिपेट किए हों तो आप इसके लिए एलिजिबल हो। एज जो है वो सत्रह से इक्कीस साल, मतलब एक अप्रैल दो हज़ार एक से लेकर इकतीस मार्च दो हज़ार पाँच के बीच में अगर आपकी डेट ऑफ बर्थ है या फिर ये दोनों डेट भी इंक्लूड हैं तो आप इसके लिए एलिजिबल हो। ए, साथ में ये भी यहाँ पे लिखा हुआ कि जो कैंडिडेट्स हैं वो जो एम आर के लिए सेलेक्ट किए जाएंगे तो वो आपके सेफ और स्टेवार्ड के लिए इनरोल किए जाएंगे। मतलब आपकी जो ज्वाइनिंग होगी वो एज अ सेफ या फिर स्टेवार्ड की होगी, जैसे आपकी नॉर्मल एम आर में होती है वैसे ही। ठीक है, इसके लिए आगे तीसरे पॉइंट्स पे पे अलाउंसेज हैं। सो सबसे पहले आपका इनिशियल ट्रेनिंग होगा और उस दौरान पे आपको स्टीपेंड मिलेगा जो कि चौदह हज़ार छः सौ रुपये का होगा। After successful completion of initial training, आपकी जो इनिशियल ट्रेनिंग है कंप्लीट होने के बाद आपको डिफेंस की लेवल थ्री की पे मैट्रिक्स मिलेगी जो कि इक्कीस हज़ार सात सौ से लेकर तैंतालीस हज़ार सौ रुपये तक हो सकती है। इंश्योरेंस कवर भी मिलेगा आपको और प्रमोशंस वगैरह भी मिलेंगे। तो यहाँ पे प्रमोशंस की डिटेल यहाँ पे दी गई है। तो ओवरऑल आप समझ गए होंगे कि आप एलिजिबल हो कि नहीं हो। आप समझते हैं सिलेक्शन क्राइटेरिया क्या है कि किस तरीके से आपका सिलेक्शन होगा। सो पॉइंट नंबर सेवन पे सिलेक्शन क्राइटेरिया के बारे में बताया गया है। सो जो भी डिजर्विंग कैंडिडेट्स हैं उनको ट्रायल्स के लिए बुलाया जाएगा।
नेवल सेंटर्स पे। अब सबसे पहला क्वेश्चन आता है कि आ, कैसे पता चलेगा किन किन लोगों को शॉर्टलिस्ट किया जाएगा, तो उसका जो आंसर है मैं आगे चल के दूंगा। सो नेवल सेंटर्स पे आपको ट्रायल्स के लिए बुलाया जाएगा, तो जो लोग भी कैंडिडेट्स क्वालिफाई हो जाएंगे ट्रायल्स में, सो उनको फाइनल जो मेडिकल उनका मेडिकल के लिए I N S हमला मुंबई में उनको भेजा जाएगा। तो इस तरीके से आपका जो सिलेक्शन है वो होगा। मेडिकल स्टैंडर्ड्स के बारे में यहाँ पे दिया हुआ है, पढ़ लीजिएगा। विजुअल स्टैंडर्ड्स के बारे में दिया है यहाँ पे, without glasses and with glasses जो आपके विजुअल स्टैंडर्ड्स हैं यहाँ पे दिए गए हैं। इसके बाद यहाँ पे ट्रेनिंग के बारे में लिखा हुआ है और टैटूज़ के बारे में लिखा हुआ है, तो ये सारी चीज़ें आप इनको पढ़ सकते हो। इसके बाद ऊपर चलते हैं, राइट साइड में एक और पेज है। सो, इस पेज पे सबसे पहला पॉइंट जो इस पर इस पीडीएफ का पॉइंट नंबर थर्टीन है, इनिशियल इंगेजमेंट जो रहेगी वो आपकी पंद्रह साल की रहेगी। अब आती है selection process की। selection process आपका क्या रहेगा, तो देखिए सबसे पहले कि जो आपको application format join Indian navy की ऑफिशियल वेबसाइट पे प्रोवाइड किया गया है उसको आपको टाइप कराना है, आ, उसको आई I mean mean, आपको प्रिंट कराना है, then उसको उसको भरना है, then आपको ऑर्डिनरी पोस्ट के थ्रू उसको भेजना है। ध्यान रखना है यहाँ पे ऑर्डिनरी पोस्ट बोल्ड में लिखा गया है, तो इसको ऑर्डिनरी पोस्ट के थ्रू ही भेजेंगे। अगर आप स्पीड पोस्ट या फिर रजिस्टर्ड पोस्ट के थ्रू या फिर कुरियर के थ्रू भेजेंगे तो आपका जो एप्लीकेशन है वो रिजेक्ट हो जाएगा। अब आपका क्वेश्चन था कि शॉर्ट लिस्ट किस बेस पे किया जाएगा, तो देखिए short listing criteria will be based on higher sports achievement, जिसकी जो स्पोर्ट्स अचीवमेंट्स हैं जिसकी हायर होंगी उसी हिसाब से शॉर्ट लिस्ट किया जाएगा। तो जो भी शॉर्ट लिस्ट किए जाएंगे उनको फिर एक कॉल लेटर जाएगा और उस कॉल लेटर में जो ट्रायल्स है उसकी जो डेट होगी, टाइम होगा और प्लेस होगा वो आपका उसमें मेंशन होगा कि आपको कहाँ पे ट्रायल के लिए जाना है। ठीक है, इसके अलावा डी नंबर पे लिखा है सभी भी ओरिजिनल जो सर्टिफिकेट्स हैं, मार्कशीट्स हैं, वो आपको सिलेक्शन ट्रायल के दौरान आपको वो लेके जाने हैं, वो आपको दिखाने होंगे। ठीक है, बाकी आगे देख लेते हैं अप्लाई कैसे करना है आपको। सो अप्लाई करने के लिए जो एप्लीकेशन फॉर्म है इन्होंने प्रोवाइड किया है, ऑफिशियल वेबसाइट पे मिल जाएगा। उसको ए फोर साइज पेपर पे आपको प्रिंट कराना है, इसके बाद उसको फिल करना है। ध्यान रखिएगा एक कैंडिडेट अगर एक से ज़्यादा फॉर्म भेजता है तो उसका जो कैंडिडेचर है वो कैंसिल हो जाएगा, मतलब वो जो कैंडिडेट है वो डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा। होता है बहुत बार जब आप पहला फॉर्म सेंड करते हो तो बाद में आपको पता चलता है आपने ये गलती कर दी है, तो आप सोचते हो कि क्यों ना दोबारा से वही फॉर्म भरा जाए और वो गलती सुधार करके हम दोबारा फॉर्म को भेज दें। तो अगर आप एक से ज़्यादा सेम एंट्री के लिए फॉर्म भेजते हो तो आप डिस्क्वालीफाई कर दिए जाओगे। ठीक है, इसके बाद जो एनवलप होगा, आप ए फोर साइज पेपर पे जो ये फॉर्मेट प्रोवाइड कर रहे हैं उसको प्रिंट कराएंगे, उसमें अपनी डिटेल्स भरेंगे। इसके बाद आपको एक ब्राउन कलर का एनवलप लेना है, यहाँ पे कलर मेंशन किया गया तो आपको उसी कलर का लेना है।
ब्राउन कलर का एनवलप लेना है। खासकर बहुत अच्छी तरीके से बताया गया कि जो एनवलप होगा उसके ऊपर आपको टाइप ऑफ एंट्री लिखनी है। टाइप ऑफ एंट्री मतलब ये देखिए एग्जांपल में दिया है पी ओ, एस एस आर या एम आर, जिसके लिए भी आप अप्लाई कर रहे हो तो टाइप ऑफ एंट्री लिखोगे। इसके बाद आपको स्पोर्ट्स डिसिप्लिन विथ अचीवमेंट्स भी आपको वहाँ पे क्लियर टॉप पे मेंशन करना है, किस तरीके से वो यहाँ पे एग्जाम्पल में दिया है। जैसे यहाँ पे देखो लिखा है, अ, P O, petty officer, S S R, M R, एक दो हज़ार बाईस कबड्डी नेशनल लेवल। तो इस तरीके से आप यहाँ पे एंट्री मेंशन करेंगे, ये एंट्री मेंशन करेंगे। इसके अलावा आपकी जो, अ, स्पोर्ट्स डिसिप्लिन विथ अचीवमेंट्स है वो यहाँ पे आप मेंशन करोगे इस तरीके से कैपिटल लेटर में टॉप पे आप, अ, का जो एनवलप होगा उसमें। इसके अलावा जो list of, list, list of documents है वो आप अटैच करोगे, पंच करोगे अच्छे तरीके से। जो फोटोग्राफ है वो आपका जो फोटोग्राफ, सबसे पहले तो जो फोटोग्राफ होगा वो आपका, उसका जो बैकग्राउंड होगा वो ब्लू कलर का होगा, ठीक है। और जो आपकी फ़ोटो होगी वो रिसेंट होना चाहिए और कलर्ड पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो होना चाहिए, कलर्ड फ़ोटो होना चाहिए और जो बैकग्राउंड है वो ब्लू होना चाहिए, ठीक है। आगे देखिए जो आपको फॉर्म, आपका जो एनवलप है तैयार हो जाएगा। एनवलप तैयार होने के बाद जो एनवलप है आपको ऑर्डिनरी पोस्ट के थ्रू इस एड्रेस, एड्रेस पे आपको सेंड करना है। ध्यान रखिएगा आपको इस तरीके से सेंड करना है कि 25 दिसंबर से पहले पहले ये वहाँ तक पहुँच जाए, तो मतलब आपको जल्द से जल्द ये फॉर्म भरना होगा, आप वेट नहीं कर सकते हैं। इसके अलावा जो लास्ट डेट है मैंने आपको बताई दिया 25 दिसंबर। अगर आप north east, Jammu and Kashmir, Andaman Nicobar, Lakshadweep या फिर मिनिकॉय आइलैंड इस एरिया से हैं तो आप ये जो फॉर्म है 1 जनवरी तक भेज सकते हैं, मतलब 1 जनवरी से पहले पहले जो फॉर्म है आपका पहुंच जाना चाहिए। तो सिंपल सी बात है, आप समझ गए होंगे किस तरीके से आपको फॉर्म भरना है। बाकी फॉर्म कैसे भरना है वो मैं आपको बता दूंगा। इसके बाद एनवलप पे कैसे डालना है, इसके बाद जो डॉक्यूमेंट्स है वो, वो आपको उसमें अटैच करने हैं। एनवलप के बाद टॉप पे आपको आपकी एंट्री और आपकी जो अचीवमेंट्स है वो लिखनी है। इसके बाद एक साइड में आपको एड्रेस लिखना है, देन आपको ऑर्डिनरी पोस्ट के थ्रू उसको पोस्ट कर देना है। सो नेक्स्ट वीडियो में आपको बताऊंगा इसका जो फॉर्मेट है वो कैसे भरना है ताकि आपसे कोई गलती ना हो। तो डिस्क्रिप्शन पे चेक करिएगा, टेलीग्राम चैनल का लिंक है, तो वहाँ पे मैं इसका जो फॉर्मेट है प्रोवाइड कर दूंगा, वहाँ से आप डाउनलोड कर लेना। डाउनलोड करके उसका प्रिंट आउट निकलवा लेना और इसके बाद उसको फिल करके आपको जो सारी चीज़ें यहाँ पे मैंने आपको बताई उस तरीके से फिल करके आपको ये दिए गए एड्रेस पे आपको भेज देना है। तो नेक्स्ट वीडियो में आपको फॉर्म फिल करके बताता हूँ।